नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद है कि आप सब बहुत अच्छे होंगे, बहुत अच्छी तैयारी चल रही होगी। तो आज हम हिंदी पेडागॉजी के क्वेश्चन देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। उपचारात्मक शिक्षण की प्रक्रिया कब तक चलती रहनी चाहिए? क्या है? उपचारात्मक शिक्षण की प्रक्रिया कब तक चलती रहनी चाहिए? जब तक छात्रों का पिछड़ापन दूर न हो जाए, या जब तक छात्रों की रुचि ले, जब तक विद्यालय में समय मिले, या जब तक अध्यापक चाहे। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए। क्या होगा? जब तक छात्रों का पिछड़ापन दूर न हो जाए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टू, हिंदी शिक्षण दुर्बल एवं मंद छात्र मंद बुद्धि छात्रों के लिए कौन सी विधि उपयुक्त है? हिंदी शिक्षण दुर्बल एवं मंद बुद्धि छात्रों के लिए कौन सी विधि उपयुक्त है? प्रश्नोत्तर विधि, लेख विधि, पुस्तक विधि या समस्या विधि। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी। कौन सी विधि? लेख विधि। क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। सुनकर अर्थ ग्रहण ग्रहण करना क्या है? सुनकर अर्थ ग्रहण करना उद्देश्य का व्यवहारगत परिवर्तन क्या होगा? छात्र विश्लेषण करेंगे, तुलना कर सकेंगे, श्रुत सामग्री का भाव ग्रहण करेंगे या क्रमबद्धता से लिख सकेंगे। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी। क्या होगा? श्रुत सामग्री का भाव ग्रहण करेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। मापन किया जाता है, क्या है? मापन किया जाता है मूल्यांकन में, कक्षा शिक्षण में, निदानात्मक परीक्षण में या वार्षिक परीक्षा में। मापन किया जाता है किसमें? किसमें किया जाता है? तो वार्षिक परीक्षा में मापन किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, नाटक शिक्षण की उपयुक्त विधि है। क्या है? नाटक शिक्षण की उपयुक्त विधि है रंगमंच विधि, अर्थबोध प्रणाली, कक्षा अभिनय विधि या व्याख्या प्रणाली। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी। कौन सी विधि? कक्षा अभिनय विधि। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। मातृभाषा को शिक्षा का केंद्र बिंदु माना जाता है। किसको? मातृभाषा को शिक्षा का केंद्र बिंदु माना जाता है क्योंकि यह संपूर्ण समाज के केंद्र में रहती है, संपूर्ण पाठ्यक्रम व बालक के केंद्र में स्थित रहती है, या संपूर्ण विद्यालय जीवन का केंद्र है, या बा-, संपूर्ण बालक के जीवन के विकास का केंद्र है। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी। क्या होगा? संपूर्ण पाठ्यक्रम व बालक के केंद्र में स्थित रहती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। पाठ्य पुस्तक की भाषा है कौन सी? पाठ्य पुस्तक की भाषा है बच्चों की घर व समुदाय की भाषा से मिलती जुलती होनी चाहिए, या तत्सम प्रधान होनी चाहिए, या तद्भव प्रधान होनी चाहिए, या अधिकाधिक कठिन शब्दों से युक्त होनी चाहिए। कठिन आ गया तो ये तो बिल्कुल नहीं होगा। और देखते हैं ऑप्शन ए क्या होगा? बच्चों की घर व समुदाय की भाषा से मिलती जुलती होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं।
प्राथमिक स्तर पर भाषा सिखाने से तात्पर्य है भाषा का व्याकरण सिखाना, उच्च स्तरीय साहित्य पढ़ाना, भाषा का प्रयोग सिखाना या भाषा वैज्ञानिक तथ्य स्पष्ट करना। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी, भाषा का प्रयोग सिखाना। क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा शिक्षण के लिए हिंदी भाषा शिक्षण के लिए सबसे अधिक महत्वपूर्ण है पाठ्यपुस्तक, भाषा प्रयोग के अवसर, उच्च स्तरीय तकनीकी यंत्र या व्याकरणिक नियमों का स्मरण। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, क्या होगा? भाषा प्रयोग के अवसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन, जिस क्रिया में यह पता लगाया जाता है कि बालक भाषा के क्षेत्र में कमजोर रहते हैं, यह क्रिया कहलाती है। लिखित कार्य, मौखिक कार्य, निदानात्मक कार्य या उपचारात्मक कार्य। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी, पता लगाना है तो कौन सा कार्य होगा ये? निदानात्मक कार्य। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन, शिक्षण प्रक्रिया में मूल्यांकन आवश्यक है पाठ्यक्रम में सुधार के लिए, छात्रों की उपलब्धि का स्तर जानने के लिए, शिक्षण कार्यों में सुधार के लिए या उपर्युक्त सभी कार्यों के लिए। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, क्या होगा? उपर्युक्त सभी कार्यों के लिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, मूल्यांकन से अभिप्राय है उपर्युक्त सभी, निरंतर चलने वाली प्रक्रिया या उद्देश्यों की पूर्ति का सीमांकन या वांछित व्यवहारगत परिवर्तनों की जानकारी। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, वांछित व्यवहारगत परिवर्तनों की जानकारी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हिंदी शिक्षक में कौन से विशिष्ट गुण की अपेक्षा की जाती है? कौन से विशिष्ट गुण की अपेक्षा की जाती है? वेशभूषा की, कुशल अभिव्यक्ति की, चित्रकारी की या अधिक बोलने की। राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, क्या होगा? कुशल अभिव्यक्ति की। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, पाठ योजना में निहित प्रस्तावना सोपान किस शिक्षण सूत्र पर आधारित है? सूक्ष्म से स्थूल की ओर, ज्ञात से अज्ञात की ओर, सामान्य से विशिष्ट की ओर या सरल से जटिल की ओर। राइट आंसर क्या होगा? ज्ञात से अज्ञात की ओर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखते हैं, प्राथमिक पाठशाला में भाषा पढ़ाई जाती है बालक विद्वान बन सकें, बालक जीवन यापन कर सकें, बालक अन्य विषयों में निपुण हो सकें या बालक भाषा में निपुण हो सकें। भाषा पढ़ाई जाती है तो क्या होगा? बालक भाषा में निपुण हो सके। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, मानक भाषा के लिए आवश्यक शर्त है व्याकरण सम्मत होना चाहिए, बृहद समाज द्वारा उपयोग करना, उपयुक्त सभी शिक्षित वर्ग की प्रिय भाषा होनी चाहिए। तो राइट आंसर इसका क्या होगा? ऑप्शन सी, क्या होगा? उपयुक्त सभी होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, राष्ट्रभाषा का तात्पर्य नहीं है देश में अधिकतर लोगों की भाषा, जन सामान्य की बोलचाल की भाषा, या इनमें से कोई नहीं है सरकारी कार्यों की भाषा। तो राष्ट्रभाषा का तात्पर्य किससे नहीं है? सरकारी कार्यों की भाषा से। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एटीन, कविता शिक्षण का प्रमुख उद्देश्य है शब्दार्थ बोध, मनोरंजन, मापन क्षमता या भाव अनुभव। भाव अनुभावन। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। क्या होगा? कविता शिक्षण में हमें भाव का अनुभव करना होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, माध्यमिक कक्षाओं में व्याकरण का कौन सा रूप सिखाया जाए? व्याकरण के सूत्र, नियमित ज्ञान, व्याकरण व्यवहारिक ज्ञान या शुद्ध व्याकरण। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी, व्याकरण व्यवहारिक ज्ञान। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, भाषा शिक्षण के मूल कौशलों में सबसे अंत में किस कौशल का शिक्षण कराना चाहिए? लिखने का, बोलने का, श्रवण का या पठन का? तो अन, अंतिम कौशल कौन सा है? लिखने का। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, कौशलात्मक उद्देश्य है अर्थ ग्रहण करना, रचना रूपों का ज्ञान प्राप्त करना, यतिगति के अनुसार शुद्ध कविता का पाठ करना या सद्वृत्ति का विचार प्रस्तुत करना। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी, यतिगति के अनुसार शुद्ध कविता का पाठ करना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देखते हैं, मातृभाषा शिक्षण में मौखिक अभिव्यक्ति हेतु किस पद्धति को अपनाएंगे? स्वाध्याय पद्धति, डाल्टन पद्धति, प्रोजेक्ट विधि या खेल पद्धति। तो सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी, खेल पद्धति। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देखते हैं, प्राथमिक स्तर पर रचना शिक्षण के लिए कौन सी विधि उपयुक्त रहती है? प्रश्नोत्तर विधि, अनुकरण विधि, रूपरेखा विधि या सूच विधि। तो सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए, कौन सी विधि? प्रश्नोत्तर विधि। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर देखते हैं, प्रोजेक्ट प्रणाली का प्रवर्तन किया है फ्राबेल, हेलन पाकस्ट या मॉन्टेसरी या किलपैट्रिक। राइट आंसर क्या होगा? Option D, Kilpatrick. आगे देखते हैं। तो थैंक्स, कैसा लगा आज का सेशन? अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करिए। यदि आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। जय हिंद, थैंक्स।